Hellraiser Film समीक्षा। Hellraiser DAVID BRUCKNER द्वारा निर्देशित 2022 की अलौकिक हॉरर Film है, जिसकी पटकथा Ben Collins और Luke Piotrowski द्वारा लिखी गई है। एक स्क्रीन स्टोरी से उन्होंने David S Goyer के साथ सहलेखन किया है। यह Hellraiser franchise का reboot है, कुल मिलाकर ग्यारहवीं किस्त है और Clive Barker के 1986 के उपन्यास the HELLBOUD HEART का दूसरा रूपांतरण है, जिसे उन्नीस सौ सत्तासी की Film Hellraiser में रूपांतरित किया गया था। Film में ODESSA A'ZION, JAMIE CLAYTON, ADAM FAISON, DREW STARKEY, Brandon Flynn, Aoife Hinds, Jason Liles, Yinka Olorunnife, Selina Lo, Zachary Hing, Kit Clark, Goran Visnjic और HIAM ABBASS शामिल हैं। यह नशे की लत से उबरने वाली एक युवा महिला की कहानी है, जिसे एक यांत्रिक पहेली बॉक्स मिलता है, जो सेनोबाइट्स, मानव सदृश प्राणियों को बुला सकता है, जो दर्द को आनंद के रूप में पनपते हैं। सुखवादी करोड़पति रोलैंड वोइट की हवेली में एक पार्टी के दौरान यौनकर्मी जॉय को एक यांत्रिक पहेली बॉक्स मिलता है, जिसे वोइट हल करने पर जोर देता है। जॉय कॉन्फ़िगरेशन को हल करता है और बॉक्स से निकलने वाले ब्लेड से उस पर वार किया जाता है। एक पोर्टल खुलता है, जहां से जंजीरें उड़ती हैं और जॉय को टुकड़े टुकड़े कर देती हैं। छह साल बाद लत से उबरकर रिले अपने भाई मैट, उसके प्रेमी कॉलिन और उनकी रूममेट नोरा के साथ रह रही है। रिले का प्रेमी ट्रेवर उसे एक परित्यक्त भंडारण गोदाम में घुसने में मदद करने के लिए मनाता है, जहां वे पहेली बॉक्स की खोज करते हैं और उसे ले जाते हैं। देर से घर लौटने पर रिले की मैट से बहस हो जाती है और वह चला जाता है। एक खाली पार्क में वह बॉक्स को सुलझाती है और ब्लेड से कटने से बच जाती है। सेनोबाइट्स कटफटे मानवों का एक समूह प्रकट होता है और मांग करता है कि वह एक और बलिदान चुने। मैट को पता चलता है कि रिले बेहोश हो गई है और जैसे ही वह उसे जगाने की कोशिश करता है, अनजाने में खुद को बॉक्स पर काट लेता है। वह अपने घाव को साफ करने के लिए पास के शौचालय में जाता है। रिले ने उसकी चीख सुनी और उसे पता चला कि वह गायब हो गया है। यह मानते हुए कि बॉक्स मैट के गायब होने का कारण बना, रिले और ट्रेवर ने वोइट की पूर्व वकील सेरेना मेनकेर का पता लगाया, जिन्होंने इसे गोदाम में छिपाया था। मेनकेर रिले से बॉक्स लेने की कोशिश करता है, लेकिन अनजाने में ब्लेड से कट जाता है और बाद में सेनोबाइट्स द्वारा ले लिया जाता है।
रिले वोइट की परित्यक्त हवेली का दौरा करता है, उसकी पत्रिकाओं को ढूंढता है और सीखता है कि बॉक्स में कई कॉन्फ़िगरेशन हैं, जिनमें से प्रत्येक को सेनोबाइट्स को लेने के लिए एक पीड़ित को बॉक्स के ब्लेड द्वारा चिन्हित करने की आवश्यकता होती है। पूरा होने पर बॉक्स अपने धारक को नर्क पर शासन करने वाली इकाई लेविथान से उपहार प्राप्त करने की अनुमति देता है। रिले मैट की एक झलक देखता है और यह जानकर भयभीत हो जाता है कि उसके साथ छेड़छाड़ की गई है। ट्रेवर, कॉलिन और नोरा रिले को घर ले जाने के लिए पहुँचते हैं। जबकि रिले कॉलिन को अपने निष्कर्ष बताती है, अभी भी जीवित लेकिन विकृत वोइट जो दीवारों के अंदर छिपा हुआ है, नोरा पर बॉक्स से वार करता है। समूह एक वैन में हवेली से भाग जाता है, लेकिन नोरा को सेनोबाइट्स द्वारा ले लिया जाता है। उनका नेता पुजारी नोरा को ताना मारता है और चिढ़ाता है। समूह वैन को दुर्घटनाग्रस्त कर देता है और वापस हवेली की ओर चल देता है। रिले का सामना पुजारी से होता है, जो मैट को पुनर्जीवित करने की पेशकश करता है यदि रिले दो और बलिदान चुनता है। रिले ने मना कर दिया और उसे ब्लेड से काट दिया गया। पुजारी अब चिन्हित रिले को दो और बलिदान चुनने या स्वयं शिकार बनने का आदेश देता है। सेनोबाइट्स में से एक चैटर द्वारा ट्रेवर के घायल होने के बाद रिले अगले कॉन्फ़िगरेशन को हल करता है और उस पर वार करता है। अगली बलि के रूप में सेनोबाइट टुकड़े टुकड़े हो जाता है। समूह हवेली में वापस आता है, यह महसूस करते हुए कि सेनोबाइट्स को बाहर से बंद करने के लिए स्टील के दरवाजे डिजाइन किए गए हैं। रिले और कॉलिन ट्रेवर को आराम करने के लिए छोड़ देते हैं और यह पता चलता है कि ट्रेवर वोल्ट के लिए पहेली बॉक्स में बलिदान देने के लिए लोगों को ढूँढने का काम कर रहा है। रिले और कॉलिन अंतिम बलिदान देने के लिए एक सेनोबाइट एस्फिक्स को फंसाते हैं, लेकिन वोइट प्रकट होता है और बॉक्स से कॉलिन पर वार करता है। वोइट ने खुलासा किया कि उसने अपने सभी बलिदानों को पूरा करने के बाद नई आनंददायक संवेदनाओं की तलाश की, लेकिन उसका इनाम उससे जुड़ा एक उपकरण था जिसने उसकी तंत्रिका अंत को मोड़ दिया, जिससे उसे लगातार दर्द होता रहा। वह अंतिम विन्यास पूरा करता है और सेनोबाइट्स को फंसाता है और मांग करता है कि वे लेविथान से उसे उसके उपहार से मुक्त करने के लिए कहें। जबकि लेविथान हवेली के ऊपर आकाश में दिखाई देता है, रिले बॉक्स को पुनः प्राप्त करता है और स्टील के दरवाजे खोलता है, जिससे सेनोबाइट्स को अंदर आने दिया जाता है।
रिले ने ट्रेवर को चाकू मारकर कॉलिन को यातना से बचाया, उसे एक नए अंतिम बलिदान के रूप में चुना। ट्रेवर को विकृत कर दिया गया और नर्क में घसीटा गया। इस बीच पुजारी वोइट से कहता है कि उसका इनाम रद्द नहीं किया जा सकता है, लेकिन उसे एक अलग इनाम के लिए बदला जा सकता है क्योंकि उसका वर्तमान उपहार दर्द उसे पसंद नहीं है। वह उसे शक्ति प्रदान करती है, जिसे वह स्वीकार करता है। वोइट को उसके गर्भनिरोधक से मुक्त कर दिया गया और ठीक कर दिया गया, लेकिन लेविथान ने तुरंत उसे एक बड़ी श्रृंखला से लटका दिया और उठा लिया। बलिदान पूरे होने के बाद सेनोबाइट्स ने रिले को बताया कि वे उपहार के रूप में मैट को पुनर्जीवित कर सकते हैं। रिले ने कोई भी उपहार लेने से इनकार कर दिया क्योंकि वह जानती है कि उन्हें हमेशा तोड़मरोड़ कर पेश किया जाएगा, और वह उनसे कहती है कि वह मैट की मृत्यु को स्वीकार कर लेगी। सेनोबाइट्स ने उसे बताया कि अपने अपराध और नुकसान के साथ जीने का विकल्प चुनकर उसने प्रभावी रूप से विलाप का उपहार चुना है। बॉक्स अपने घन विन्यास पर वापस आ जाता है और सेनोबाइट्स गायब हो जाते हैं। जैसे ही रिले और कॉलिन हवेली छोड़ते हैं, वह उससे पूछता है कि क्या उसने सही चुनाव किया है। रिले चुप रहती है। लेविथान के अंदर वोइट एक नए सेनोबाइट में क्रूर परिवर्तन से गुजरता है। Hellraiser Remake की योजना को अक्टूबर 2007 में प्रचारित किया गया था, जब जूलियन मॉरी और एलेक्जेंडर बस्टिलो द्वारा निर्देशन करने की सूचना मिली थी, जबकि बार्कर निर्माण कर रहे थे और मार्कस डंस्टन और पैट्रिक मिल्टन पटकथा लिख रहे थे। मॉरी और बस्टिलो के परियोजना छोड़ने के बाद टॉड फार्मर और पैट्रिक लुसियर को 2012 की शुरुआत में रिलीज के लिए उत्पादन के साथ जोड़ा गया था। हालाँकि जारी अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए Hellraiser रिविलेशंस, जिसे 2011 में रिलीज किया गया था, के रिलीज होने के बाद फार्मर और लुसियर अब इसमें शामिल नहीं थे। 2018 तक हैलोवीन की आलोचनात्मक और व्यावसायिक सफलता के बाद मिरामैक्स ने नई Hellraiser किस्तों की योजना की पुष्टि की थी। Film को 2019 की शुरुआत में हरी झंडी मिल गई थी, जिसमें ब्रुकनर ने कोलिंस और पियोत्रोव्स्की द्वारा लिखी गई स्क्रिप्ट से निर्देशन किया था, जबकि प्रोजेक्ट स्पाईग्लास मीडिया ग्रुप और फैंटम फॉर फिल्म्स के साथ Hulu में चला गया था। फिल्मांकन सितंबर से अक्टूबर 2021 तक हुआ।
यह Film 2022 में रिलीज हुई थी। सबसे पहले फैंटास्टिक फेस्ट 2022 के दौरान पूरे उत्तरी अमेरिका में Hulu के माध्यम से और फिर यूनाइटेड किंगडम में और विश्व स्तर पर स्पाईग्लास और पैरामाउंट पिक्चर्स के माध्यम से। Film को समीक्षकों से मिलीजुली सकारात्मक समीक्षा मिली। कुछ लोगों ने इसे अपने पूर्ववर्तियों की तुलना में बेहतर और उन्नीस सौ सत्तासी की मूल Film के बाद से सर्वश्रेष्ठ माना। श्रृंखला में इसके नए स्वरूप, स्रोत सामग्री के स्वर के प्रति निष्ठा और क्लेटन के प्रदर्शन के लिए इसकी प्रशंसा की गई, जबकि इसके चरित्र विकास और रनटाइम में जल्दबाजी के लिए इसकी आलोचना की गई।